best laptop for traveling के लिए तो भी अगर आप ज़्यादा ही traveling करते हो ये वीडियो मैं especially आपके लिए बनारों plus मैं आपको कहा देना जाता हूँ अगर आपका बज़र 90 ताउन से लेके दो लाक है आज हम इस budget range की बात करेंगे ये अगर आपको बज़र 90 ताउन से लेके वान लाक टैन थाउन हो जाता है इस budget range में मैंने रखा है असूस रॉक जैबरस जी फोर्डिंग को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि 2020 में बहुत बिका है बहुत पसंद किया लोगों ने एंड बहुत ज़्यादा से बात करूँ आपको 3000 सीरीज की और से ग्राफिक कार देखने को मिल जाएगा जो की बहुत तगड़े होने वाले हैं अगर मैं इसकी डिस्प्ले की बात करूँ आपको 120 रिफ्रेश्ट के साथ डिस्प्ले देखने को मिल जाती है तो बही अगर आपने ट्रावलिंग करनी है अगर आपको एक स्टालिस लेप्टॉप भी चाहिए आपके लिए ये लेप्टॉप पॉफेक्ट डील हो सकता है प्लस इसकी बैक सैड में आपको LED लाइटिंग देखने को मिल जाती है जिसको आप कस्तमाइज कर सकते हो तो यह अगर आप ट्रावलिंग करते हो उसके साथ अगर आप फोट्टो रील्स बनाने की जा अगर आपने यूट्यूप वीडियो में अपने लेप्टॉप को भी शो करना है आपके लिए ये लेप्टॉप पॉफेक्ट डील हो सकता है एक बार आप इसको चाहुड जरूर करना अगर आपने अभी तक नहीं चाहुड किया असूस रॉग जैबर सची फॉट इंग को अभी बात करते हैं आगे इसके में स्पेसिफिकेशन की बात करें तो डिस्प्ले की बात करो आपको 14 इंच पुल एच्टी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जगी जो की आईपैस एंटी के लिए डिस्प्ले जो की आपको 120 रिफ प्रेश्वि के साथ ही डिस्पे देखने को मिलेगी प्रसाइसर की बात करूँ इसमें आपको AMD राजन 5 भी मिल जाएगा 7 भी मिल जाएगा एंड भई अगर आप इस लैक्टप को जून जलाई तक लेते हो तो उसमें आपको AMD राजन 9 भी देखने को मिल जाएगा storage की बात करूँ आपको 8 GB RAM भी मिल जाएगी 16 GB RAM भी मिल जाएगी upgrade आपका सकते हो 32 GB तक प्लस आपको 1 TB SSD देखने को मिल जाएगी graphic card की बात करूँ आपको RTX graphic card भी मिल जाएगा प्लस भई आपको GTX भी मिल जाएगा उसके बाद भी अगर आपने 3000 series की और जाने आपको वो भी देखने को मिल जाएगा मतलब अगर आपने 4 GB की और जाने मिल जाने 6 GB की और जाने मिल जाने मिल जाएगा अगर आपने 8 GB तक भ बज़ेट रेंज है वो यार दो लाग के बज़े तक भी चला जाता है तो पहीं में स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको पता दिया सूस रॉक्स जाप्रस जी फॉर्डन के लैप्तव बहुत जगदा सही है ठीक है अगर मेरा बज़ेट भी इतना होता नाइटी ताउं से लेक बहुत गुडड डील होने वाला अभी आगे बात करते हैं अगर आपको बज़ेट वान लाग तैन थाउंस से लेके वान लैक अगर आपको बज़ेट वान लाग 15,000 हो जाता है इस बज़ेट रेंज में यार मैंने रखे हैं दू लैपटाप सबसे पहले बात करते हैं वह तकड़ी मिल जाते हैं, सबसे पहले आपको touch screen देखने को मिल जागी, and आपको 8GB RAM भी मिल जागी, 16GB RAM भी मिल जागी, 32GB RAM भी मिल जागी, graphic card की बार करूं, आपको 4GB graphic card भी मिल जागा, आपको 16GB graphic card भी मिल जागा, ठीक है, इसमें आपको i5 भी मिल जागा, i7 भी देखने को मिल जागा, तो laptop पूरा loaded है, stylish and premium design के साथ देखने को मिलता है, light weight है, easy to use है, easy to carry है, तो अगर आप कहीं भी carry करके लेकर जाना जाते हो, आप easily, normally लेकर जा सकते हो, आपको 1% भी problem नहीं आने वाली, जो की यही चीज़ तो जाई होती है, अगर आप जादा traveling करते हो, आगे बात करते हैं, number one की number one, पर यार मैंने रखा है, HP Spectre X360 को, अगर इस laptop की बात करूँ, बहुत creators इसको पसंद करते हैं, international creators बहुत पसंद करते हैं, उसके plus point देखने को मिल जाते हैं, so that's why इसको पसंद करते हैं, आपको अच्छी display देखने को मिल जाता है, अच्छा design देखने को मिल जाता है, plus build quality बहुत अगड़ी है, and specification के according भी यह laptop आपको बहुत अगड़ा देखने को मिल जाता है, touches अगरीन देखने को मिल जाता है, उसके बाद यह 360 degree पूड़ा open हो जाता है, long battery लाव मिल जाता है, plus इसके trackpad and इसका अगर आपने typing वगड़ा के लिए भी जादा, अगर आपका को काम ऐसा आप जादा typing वगड़ा करते हो, आपके लिए भी यह laptop perfect deal हो जाता है, मैं दिल से आपको recommend करना चाता हूँ, एक बार आप चागूड कर लेना, HP Spectre X360 के, तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया, Microsoft Surface Book 3 के भी, and भई मैंने HP Spectre X360 के बारे में भी आपको बता दिया, दोनों laptop बहुत अगड़े हैं, मैं आपको थोड़ा से deeply नहीं बता रहा, because यह वीडियो की length जादा हो जागी, so that's why, और कोई भी reason नहीं देखने को मिलता, वैसे यह laptop बहुत जादा सही है, easy to use, easy to carry है, and भी अगर आपने हाथ में पकड़े होगे, कहीं लेकर जाओगे, and वो look को बगारा भी बहुत जादा सही देने वाले हैं, दोनों का design, दोनों के color बगारा आप बहुत premium देखने को मिलते हैं, अगर मैं बात करूँ है, अगर मैं बात करूँ है, अगर मैं बात करूँ, सकती है, Apple MacBook Pro, and Apple MacBook 13, दोनों के जिसकी और भी आप जाना चाहते हो, आप जा सकते हो, बस मैं आपको इतना कहना चाहता हूँ, कि अपने 16 GB RAM के और minimum जाना ही जाना है, storage जितनी आपको सही लगती है, आप उसके और जा सकते हो, ठीक है, मैं आपको Apple MacBook 13, and Apple MacBook Pro के भी बता दिये, तो यादा मैं आपको deeply नहीं बता रहा, विकास जो laptop है, वो बहुत जादा सी, speakers की quality सबसे जादा अची है, आपको Apple के MacBook में ही देखने को मिलती है, and trackpad की जो quality होगी, जा build quality होगी, उसके बाद इसकी जो display होती है, वो बहुत जादा सी, अगर आपने color grading करनी है, photo acting करनी है, आप सभी के लिए best अगर आपने graphic design करनी है, animation करनी है, आपके लिए best अगर आप as a creator काम करना जाते हो, आपके लिए भी ये दोनों laptop बहुत जादा तगड़े होने वाले हैं, तो अभी मैंने आपको पांच laptop बता दी, इन पांचों में से कोई भी आप लेना चाते हो, आपके लिए good deal हो जाएगी, कोई भी ले सकते हो, बहुत जादा loaded मिल जाते है, आपना पैसे देख लेना, जो स्पैसिफिकेशन चाहिए, आप वो भी देख लेना, अगर आप मुझसे कुछ भी पूछना जाते हो, कमेंट शेक्शन में कमेंट कर सकते हो, अगर मैं रप्लाई जल्दी नहीं करता, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैंसे ही कर सकते हो, मैंने लिंक पर वाइड किया, आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा, तो यार अभी मेरी वीडियो, यहीं पर हो जाती है, अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक करदना, कमेंट करदना, शियर करदना, दोस्तों को बेदना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना, उनको भी कहतना कि चानेटों को सब्सक्राइब वीडियो को करदे, लाइक और इंस्ताग्राम पे को लिए फॉलो लिंक अब गाराई यह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाग उसको चाहँ पर लाम भी मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो के साथ थेंक्यू